रहुद जी, थैंक यू बेरे मिज़ सर, सर, we are discussing on India's glorious space journey, ये तो जर्नी है बहुत ही गवरोवशाली है, सरकारे आती है, सरकारे चली जाती है, प्रधान मंत्री भी आया और चले गए, लेकिन इंडिया की ये space journey निरंतर चल रही है और चलती रही है, ये पंडित नेरू वर सेट नरेंदर मोदी, ऐसा जगडा नहीं होना चाहिए, आप वहां से मोदी मोदी करेंगे, हम नेरू नेरू करेंगे, ये teamwork है, 2014 से पहले भी इस देश में बहुत बड़ा काम हुआ है, और उसके बदवलत आज चंद्रयान उपर गया है, प्रधान मंतरी के अपने-अपनी सोच होती है, कोई विद्यानवादी होता है, कोई अंदस्रदावादी होता है, कोई अंदवक्त होते है, कोई भक्त होते है, पंदित नेरू जी के जमाने भी बहुत से नाली और गटार थे, लेकिन पंदित नेरू ने ये नहीं कहा कि गटार से ग्यास निकाल कर चाय बना, लेकिन ये भी विद्यान है, मैं नहीं मानतों ये विद्यान नहीं है, ये भी साइन्स है, गटार से भी हम ग्यास निकाल सकते हैं ये भी साइन्स है लेकि पंडित निरु की सोच उपर थी पंडित निरु ने इस रो बनाए इस रो बनाए और आधम सत्तर साल में यहां तक पहुँच गये हैं मिश्ण चंद्रयान तीन की कामियाबी अध्भूत है सर अब यह जो यातरा है यह यातरा चंद्रयान एक से शुरू हुई थी चंद्रयान तुमे भी जारी रही और चंद्रयान तीन ने इतिहास रचा है यह हमारे 60-70 साल के टीम वर्क का नतिजा है यह जो हमारा इतियासी कुराना संसद भवन है उसमें जो आखरी संयुकत बैठक हुई उसमें प्रधान मंत्री ने संबोधित किया और सांसदों के साथ पैदल चलकर यहां तक आ गए नए संसद भवन में आ गए 1947 से हमारी सफर इस देश की सफर इसी तरह से हो रही है पंडित नेरू जो पहले प्रधान मंत्री थे उस वक्त इस देश में एक सुई तक नहीं बनती थी कूछ नहीं बनता था और आज हम हमारा चांद्रयान उपर भेज रहे हैं सर आर्या भट भारत का पहला उपगर था जिसे 19 एप्रिल 1975 को कॉस्मोस 3M लॉंच वेहिकल से लॉंच किया गया था सर मैंने कहा कि ये गवरोशाली आत्रा है आज इसरो भारत का गवरोव है और इसकी स्थापना 1962 में होई थी विक्रम सारा भाई जी के बारे में जैराम रमेज जी ने कहा पुरी कहानी सुनाई विक्रम सारा भाई इसरो के उस वक्त तीम लिडर थे और उनके तीम भी बहुत चोटी थी बहुत गिने चुने वैजना ने उनके पास थे पैसो की तंगी थी लेकिन साल भर में भारत ने पहला रॉकेट लॉंज गया और उसके पार्ट्स को साइकल पर लाद कर लॉंज सेंटर तक पहुंचाया गया था वो अईतियासिक तजबीर आज भी हमारे शरुरी पर रोंग्टे खड़े कर देती है और आज छे दशक के बाद हम चांद पर मंगल पर और गगण यान ये सब जो देन है सर ये हमारी देश के साट सतर साल में हमारे पंडित निरू से लेकर आज तक के प्रधान मंत्री मोध मैं सब का नाम लेना चाहता हूं सर प्रधान मंत्री जी ने कल कहा मद्बूत भारत बनाना है बड़े सोच से ही भव्या मद्बूत भारत का निर्मान होगा सोच बड़ी होगी तो बड़े काम हो जाते हैं और साइंस और टेक्नलोजी के सिवा ये देष आगे नहीं बढ़ेगा लेकिन हमने करोना काल में क्या देखा? पापर बेचो, थालिया बजाओ, थालिया बजाओ this is not science and technology ये science technology नहीं है ये अंदसरदा है यह साइंस टेक्मोलोजी नहीं है हमारे हमारे इस देश के वाइदना नुपो ने वैक्सिन बनाया और वैक्सिन बनने के बाद उस वैक्सिन के कवर पर प्रदान मत्रे ने सिप अपना फोटो लगा कर प्रचार किया हमको आदर करना चाहिए हमारे साइंटिस का हमारे विज्ञान का हमारे टेक्नोलोजी का साइंस टेक्नोलोजी यह राजनीटी करने का विशय नहीं है राजनीटी करने के लिए बहुत से विशय है लेकिन कुछ लोगों ने इस विशय में भी राजनीटी लाइए हमको राजनीटी नहीं करने चाहिए कुछ लोगों ने यहां कि साइंस एंट टेक्नोलोजी में जलमेना वर्शन अंद्र का जगणा लगा दिया एक अब तक चलेगा सर डॉक्टर ओनिल जैन सर आज के इस मोग